खोज के लाओ तो।
Hello friends, Rankers Adda YouTube channel में आप लोग का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे CISF head constable के प्रीवियस पेपर के सॉल्यूशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर लाइए प्रीवियस क्वेश्चन, तो प्रीवियस क्वेश्चन मैं लाया हूँ। तो फ्रेंड्स, इसमें स्ट्रेटेजी क्या होगा हम लोग प्रिपरेशन करने का इसका, ताकि आप एग्जाम क्रैक कर सकें। आपका जो एग्जाम होगा फ्रेंड्स मई के लास्ट वीक तक हो सकता है। तो फ्रेंड्स, तैयारी ऐसे करना है कि आप एकदम पचासी नब्बे प्लस स्कोर करें ताकि आपका सीट सुरक्षित हो जाए एक। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें हम देखेंगे क्या कि सब पहले प्रीवियस क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे ग्यारह से ग्यारह से लेकर अठारह तक जितना एग्जाम हुआ है इसका हेड कांस्टेबल का, उसका फिर टॉपिक वाइज हम लोग तैयारी करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे आपका जो एग्जाम हुआ था हेड कांस्टेबल का CISF में इकतीस सात दो हज़ार ग्यारह का। तो इस फ्रेंड इस वीडियो में हम देखेंगे इकतीस सात दो हज़ार ग्यारह का सॉल्व करेंगे पेपर। ठीक है फ्रेंड्स, और लेवल देखेंगे क्वेश्चन का कि किस टाइप का क्वेश्चन आपके CISF head constable में पूछा जाता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि इससे संबंधित कोई भी हम नोटिफिकेशन या कोई भी हम पेपर सॉल्यूशन लेकर आएँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स, और वीडियो देखने के बाद आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने एजुकेशनल ग्रुप जैसे व्हाट्सअप, फेसबुक में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है आपका पेपर केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल मतलब सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। ठीक है, हेड कांस्टेबल भर्ती परीक्षा हल प्रश्न पत्र इकतीस सात दो हज़ार ग्यारह। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर देख लीजिए, ये जो आपका फर्स्ट एक से लेकर पच्चीस तक है, उस टाइम आपका पच्चीस पच्चीस का सीरीज बनता था। तो देख लीजिए पच्चीस क्वेश्चन आपका रीजनिंग का है। देख, देख लीजिए फ्रेंड्स, एक नंबर क्वेश्चन रीजनिंग का है, दो नंबर क्वेश्चन रीजनिंग का, इस टाइप का आपका पच्चीस क्वेश्चन जो था लगातार पच्चीस तक वो रीजनिंग का था। ठीक है, उसके बाद पच्चीस आपका ये पच्चीस रीजनिंग का था, फिर उसके बाद पच्चीस आपका जीएस होगा, फिर पच्चीस आपका इंग्लिश होगा, फिर पच्चीस आपका रीजनिंग होगा, फिर आपका पच्चीस अथवा में हिंदी होगा, या तो आप इंग्लिश बनाइए या हिंदी बनाइए। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें हम सॉल्यूशन करने वाले हैं जीके का। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें हम 25 क्वेश्चन जीके का सॉल्यूशन कर लेंगे, फिर अगले वीडियो में देखेंगे आपका रीजनिंग का, फिर अगले वीडियो में देख लेंगे हम मैथ का। तो एक एक करके सब सॉल्यूशन देंगे फ्रेंड्स। तो इसमें हम फिलहाल सॉल्यूशन करने वाले हैं आपका जीके का। तो और सब हम क्वेश्चन देख लेंगे फ्रेंड्स, ताकि सॉल्यूशन करें तो आपको दिक्कत ना हो। तो देख लीजिए, ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है, फर्स्ट सेकंड सब। ये आपका देख लीजिए एज से है, डायरेक्शन से है, कथन निष्कर्ष भी है। तो फ्रेंड्स, ये था आपका रीजनिंग का, इसमें था देख लीजिए बाईस क्वेश्चन। फिर नेक्स्ट देखते हैं, तो देखिए ये आपका नेक्स्ट पेज है, इसमें आपको तेईस से लेकर तेईस से लेकर कितना तक, चौवन तक दिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर देख लीजिए चौवन तक। अब इसमें देख लीजिए आपका तेईस भी रीजनिंग है, चौबीस भी रीजनिंग है, पच्चीस भी रीजनिंग है, इस टाइप का क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। इसमें हम सब चर्चा करेंगे एक एक करके फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पर छब्बीस से स्टार्ट है, ठीक है, यहाँ छब्बीस से स्टार्ट है, देख लीजिए यहाँ पर इनिशियल पॉइंट छब्बीस से लेकर यहाँ पचास तक आपका जीएस है। आप एक से लेकर पच्चीस तक आपका रीजनिंग था, एक से पचास तक लेकर और फिर छब्बीस से पचास आपका जीएस है। अब यहाँ आपका मैथ देखिए स्टार्ट हो जा रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पर देख लीजिए मैथ का लेवल ज़्यादा टफ नहीं है, हम जैसे बोले थे मतलब कि एकदम इजी टू मॉडरेट रहता है, उस टाइप का होगा, आप आसानी से कर पाइएगा। वैसे हम सोल्यूशन इसका देंगे, ठीक है फ्रेंड, नेक्स्ट वीडियो में। तो देख लीजिए ये आपका मैथ स्टार्ट हो रहा है, देख लेते हैं मैथ। फिर देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर उसमें चौवन तक था, इस फिर देख लीजिए फिर पचपन छप्पन, देख लीजिए क्वेश्चन का लेवल कितना अच्छा अच्छा है, संतावन है देख लीजिए, अंठावन है इसमें। फिर आपका नीचे आइए तो देख लीजिए यहाँ पर उनसठ नंबर दिया गया है, यही अलजेब्रा टाइप का है। फिर साठ में देख लीजिए सीरीज है, इकसठ में है वही आपका टाइम एंड वर्क। यहाँ पर देख लीजिए फिर टाइम एंड वर्क का है, पाइप एंड सिस्टेंस का बासठ नंबर क्वेश्चन। फिर तिरसठ चौंसठ पैंसठ, यही देख लीजिए आपका पचहत्तर तक आपका मतलब कि मैथ है। मैथ का भी क्वेश्चन आप देख रहे हैं कितना इजी है। फिर इंग्लिश आपका रहेगा फ्रेंड्स पच्चीस को, ठीक, इंग्लिश रहेगा पच्चीस, उसके बाद आपका पच्चीस हिंदी होगा। तो ये आपका पेपर का लेवल है फ्रेंड्स, ठीक है। अब हम सोल्यूशन करते हैं जीके का, ठीक। तो ये आप पेपर का लेवल देख लिए, इसके हिसाब से आपको तैयारी करना है, इसका भी सोल्यूशन देंगे फ्रेंड्स। वैसे आप अभी जीके का देख लीजिए, फिर नेक्स्ट वीडियो में मैथ, रीजनिंग, हिंदी, इंग्लिश सबका जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखते हैं अब नेक्स्ट सॉल्यूशन जीके का। तो फ्रेंड्स देख लेते हैं यहाँ पर <clears throat> छब्बीस नंबर क्वेश्चन जीके का, जैसे इसमें हम चर्चा करेंगे और फिर देंगे नेक्स्ट वीडियो में आपका सबका सॉल्यूशन। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा कि नेक्स्ट सॉल्यूशन किसका होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसमें देख लीजिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, जब किसी वस्तु की कीमत बढ़ती है तो मांग वक्र है, वक्र मतलब कि ऑप्शन आपका दिया है, तो ऑप्शन में कौन सही होगा, बाईं ओर अंतरित होगा, दाईं ओर अंतरित होगा, वही रहेगा या उपयुक्त सभी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक बात समझने वाली है, जब किसी वस्तु की कीमत बढ़ती है, मान लीजिए आप नमक यूज करते हैं, नमक की कीमत बढ़ जाए तो क्या आप कम खाइएगा, जितना यूज है उतना ही खाइएगा। तो इसलिए फ्रेंड इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, वही रहेगा। जब किसी वस्तु की कीमत बढ़ती है या घटती है उससे कोई मतलब नहीं है, नमक जितना आप खाते हैं उतना ही खाइएगा या जितना यूज है उतना ही कीजिएगा, बढ़े या घटे उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा वही रहेगा। अब सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है आपका, कोई फर्म अल्पावधि में अपना उत्पाद उत्पादन बंद कर देती है जब, जब तो ऑप्शन दिया है आपका फ्रेंड्स, तो इसमें हम देखते हैं डायरेक्ट राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बाजार कीमत औसत लागत को पूरा न करती हो, बाजार कीमत औसत लागत को पूरा न करती हो। फ्रेंड्स एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए बीच से छोड़कर मत भागिएगा, क्योंकि अभी भी ये सब क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। तो देख लीजिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जब खुद पता चलेगा।
इसका अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, मानव अधिकार दिवस। बताइए, क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा अभी तक, हर एक एग्जाम में लगभग आ जा रहा है। मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपको पता होगा फ्रेंड्स, 10 दिसंबर को मनाया जाता है आपका मानव अधिकार दिवस। नेक्स्ट, अब पंचायत राज प्रणाली शुरू करने वाला पहला राज्य था। पंचायत राज प्रणाली शुरू करने वाला पहला राज्य था, तो ये था फ्रेंड्स राजस्थान। उन्नीस सौ उनसठ में नागौरी राजस्थान में पंचायती राज प्रणाली स्टार्ट किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, तीस नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का वर्तमान महासचिव किस देश का है? संयुक्त राष्ट्र संघ का वर्तमान महासचिव किस देश का है? तो फ्रेंड्स ये जब 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था तो उस टाइम थे आपका दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया के संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव थे। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी कि थर्टी वन, इकतीस नंबर क्वेश्चन है आपका, भारत की स्वतंत्र स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? देखिए कितना महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भारत की स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो भारत के स्वतंत्रता के समय मतलब कि उन्नीस सौ सैंतालीस में आपका जो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। देखते हैं हम नेक्स्ट बत्तीस नंबर, भारत का औद्योगिक विकास किसके आने के बाद शुरू हुआ? भारत का औद्योगिक विकास किसके आने के बाद शुरू हुआ? तो इसका फ्रेंड्स राइट आंसर रेलवे हो जाएगा। तो भारत का औद्योगिक विकास रेलवे के आने से शुरू, रेलवे आने के बाद शुरू हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट थर्टी थ्री, भारत के अलावा और कौन सा देश अपना स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त को मनाता है? आता है तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स दक्षिण कोरिया हो जाएगा। इसका राइट आंसर दक्षिण कोरिया हो जाएगा। थर्टी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा चक्रवात नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा चक्रवात नहीं है? तो इसका राइट आंसर बोरा हो जाएगा। इसका राइट आंसर बोरा हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, वह मृदा कौन सी है? वह मृदा मतलब कि मिट्टी, वह मृदा कौन सी है जिसका रंग आयरन ऑक्साइड के कारण होता है? मतलब कि आयरन ऑक्साइड कहने का फ्रेंड्स तो इसका मिट्टी का लाल होता है, तो ये मिट्टी होता है लेटेराइट, ये लाल कलर हो जाता है आयरन ऑक्साइड मतलब कि लोहा के चलते। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन छत्तीस नंबर, कॉकरोच के हृदय में चैम्बरों की संख्या होती है। कॉकरोच के हृदय में चैम्बरों की संख्या, तो कॉकरोच के हृदय में चैम्बरों की संख्या फ्रेंड्स तेरह होती है, थर्टीन होती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, कोई खिलाड़ी किसके किसके प्रयोग के कारण ड्रग परीक्षण में असफल रहता है?
कोई खिलाड़ी किसके प्रयोग के कारण ड्रग परीक्षण में असफल रहता है? तो इसका right answer friends B number हो जाएगा, पुलैंगिक हार्मोन, पुलैंगिक हार्मोन, ठीक है। नेक्स्ट अड़तीस नंबर, प्रोटोजोआ के अलैंगिक विखंडन बहुखंडन को कहते हैं। प्रोटोजोआ के अलैंगिक विखंडन को बहुखंडन को कहते हैं। तो इसका right answer friends B number हो जाएगा, युग्म युग्मक जनन, युग्मक जनन, गैमिटोगोनी, गैमिटोगोनी। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा फ्रेंड्स। एक एक क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और CISF का एग्जाम है और जिसका मतलब एग्जाम रहता है तो क्वेश्चन जरूर ही रिपीट करता है, तो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो पूरा आप देख लीजिए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन उनतालीस नंबर, उनतालीस नंबर फ्रेंड्स क्वेश्चन है, ध्वनि के वायु से, ध्वनि के वायु से जल में प्रवेश करने पर निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तन नहीं होगा? ध्वनि के वायु से जल में प्रवेश करने पर निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तन नहीं होगा? तो इसका right answer friends A number हो जाएगा, आवृत्ति, ठीक है, आवृत्ति इसका राइट आंसर हो जाएगा। चालीस नंबर क्वेश्चन है, जो बल ईंट को हिलाने के लिए ठीक पर्याप्त है उसके परिमाण को कहते हैं। जो बल ईंट को हिलाने के लिए ठीक पर्याप्त हो उसके परिमाण को कहते हैं। तो इसका right answer friends A number हो जाएगा, चरम घर्षण, चरम घर्षण। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, तारे का रंग संकेत है। तारे का रंग जो मतलब हम लोग देखते हैं कि तारा वाइट है, रेड हो जाता है, तो तारे का रंग वो सब किसके कारण होता है? तो उसका जो तापमान होता है उसके कारण होता है फ्रेंड्स। तारे का रंग संकेत है उसके तापमान का, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ये सब क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है फ्रेंड्स, तो बहुत जरूरी है, रिपीट कर सकता है आपके एग्जाम में। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बयालीस नंबर। बयालीस नंबर क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा एम एस डॉस में एक बाह्य कमांड नहीं है? ये क्वेश्चन है फ्रेंड्स कंप्यूटर का, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एम एस डॉस में एक बाह्य कमांड नहीं है? तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स कॉपी कौन हो जाएगा। इसको रट लीजिएगा ये सब क्वेश्चन, कॉपी कौन हो जाएगा। अब देखते हैं तैंतालीस नंबर क्वेश्चन, नमक और बालू के मिश्रण को अलग किया जा सकता है। नमक और बालू के मिश्रण को अलग किया जाता जा सकता है। तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स बी, पानी में घोलकर, पानी में घोलकर। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब, चौवालीस नंबर। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन से सुहागा मन का परीक्षण के साथ अनुक्रिया नहीं करते? तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स डी हो जाएगा, एल्युमिनियम लवण। निम्नलिखित में से कौन से सुहागा मन का परीक्षण के साथ अनुक्रिया नहीं करते? तो इसका राइट आंसर एल्युमिनियम लवण। बाकी सब जो ऑप्शन है तीन गो, ये सब अभिक्रिया करते हैं, अनुक्रिया करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, वर्षा जल संरक्षण व्यापक रूप से किया जाता है। वर्षा जल संरक्षण व्यापक रूप से किया जाता है। तो इसका right answer friends option number B हो जाएगा, दक्षिण अफ्रीका में। दक्षिण अफ्रीका में। चालीस नंबर क्वेश्चन है, पराबैंगनी किरणें पराबैंगनी किरणें निम्नलिखित में से क्या नहीं करती? पराबैंगनी किरणें निम्नलिखित में से क्या नहीं करती? तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स प्रतिरक्षा तंत्र की क्षति। प्रतिरक्षा तंत्र की क्षति नहीं करती है पराबैंगनी किरणें। ठीक है, सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, सॉफ्टवेयर समूह सत्यम का विलय किया गया। सॉफ्टवेयर समूह सत्यम का विलय किया गया। तो फ्रेंड्स ये भी कंप्यूटर से रिलेटेड है, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, टेक महिंद्रा के साथ। सॉफ्टवेयर जो समूह सत्यम का विलय किया गया था तो आपका टेक महिंद्रा के साथ किया गया था या है। ठीक है फ्रेंड्स, जो अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, अब अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है आपका, संसार का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। संसार का सबसे जो सक्रिय ज्वालामुखी है, तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स बी हो जाएगा, फ्यूजियामा जो जापान में है संसार का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। उनचास नंबर क्वेश्चन है अब, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो इसका राइट आंसर सांडे शिखर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अंडमान निकोबार में ये समूह शिखर है जो कि बहुत सबसे सबसे ऊंचा शिखर है, तो इसका right answer option number A हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स जीके का पचास नंबर, पचास नंबर देख लेते हैं। भारत में निम्नलिखित जलप्रपातों में सबसे अधिक ऊंचाई किसकी है? ठीक है फ्रेंड्स, भारत में निम्नलिखित जलप्रपातों में सबसे अधिक ऊंचाई किसकी है? तो इसका राइट आंसर जोग पर जलप्रपात हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, जोग या गरसोप्पा इसका दे देता है, तो एक और याद रखिएगा, जोग या गरसोप्पा तो जलप्रपात है जो कि सबसे अधिक ऊंचाई है इसका। तो इस ये था फ्रेंड्स ये जीके का डिस्कशन। अब देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में आप लोग जो बोलिएगा उसके हिसाब से, या रीजनिंग का या मैथ का, हिंदी का। तो फ्रेंड्स मिल उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।